जैशी किष्णा दोस्तो बियसरा फैमिली में आपका स्वागत है दोस्तो सावन का बहुत ही पावन महीना चल रहा है और सावन सोमवार पर बहुत ही दुल्ला वियोग बना हुआ है दोस्तो आज की वीडियो में हम मनोकामना पूर्ती का बहुत ही सरल और अचुक उपाय आपको बताने वाले हैं दोस्तो अगर लंबे समय से आपकी मनोकामना पूरी नहीं हो पारी है तो आप इस सुमवार के दिन इस उपाय को अवश्य करें दोस्तो आप अपनी किसी भी मनोकामना के लिए चाहे वो शादी की है नोकरी की है मतलब आप अपनी किसी भी मनोकामना के लिए इस उपाय को कर सकते हैं संतान के लिए पूत्र के लिए यानि किसी भी प्रकार की मनोकामना के लिए आप इस उपाय को सावन सुमवार पर अवश और साथ इस दिन गज केसरी योग बनावाई इस योग में किया गया कोई भी उपाय निश्षफल नहीं जाता। दोस्तो इस उपाय को आपको पाँच बार करना है यानि आप सावन सुमबार में कर सकते हैं प्रदोश वाले दिन कर सकते हैं सावन शिवरात्री के दिन कर सकते हैं इस प्रकार आपको पाँच दिन इस उपाय को करना है आपकी इच्छा अवश्य ही पूरी होगी इसी विदी से करना है जिस विदी से हम आपको बताने जा रहे हैं। होना चाहिए कहीं से भी खंडित नहीं होना चाहिए और आपको लेना है एक चावल का दाना और शहद लेना है साथ ही भगवान शंकर को भोग लगाने के लिए आपको दो केले अवश्चे ही लेने हैं इन सभी वस्तु को लेकर आप शिमंदिर में जाएं और उत्तर दिशा की तरफ मू करके आपको यह उपाय करना है दोस्तों सबसे पहले जो आपने बेल पत्र लिया है उसको अच्छे से धोले और अपनी अनामी का उंगली यानि जो सीधा हाथ होता है उसकी जो अनामी का उंगली होती है उससे आपको जो बेल पत्र की बीच वाल चाहिए उसको अपने सीधे हाथ में ले ग्यारा बार अपनी मनुकामना बोले और सुमेश्वर महादेव का ध्यान करते हुए उस चावल के दाने को आपको उस शहद पर यानि बेल पत्र पर जो शहद लगाया है उस पर आपको चिपका देना है और चिकनी साइट से ही आपको वो शिबलिंग पर चड़ा देना है और उपर से आपको सुमेश्वर महादेव का ध्यान करते हुए या ओम नमश्यवाय का जाब करते हुए एक लोटा जल शिबलिंग पर चड़ा देना है साथ ही दोस्तों जो आप केले ले गए है वो भी आप शिबलिंग पर अवष्ष चड़ाएं अपनी मनोकामना बोलकर और पूजा करने के बाद उसमें से एक केला अगर आप संतान की इच्छा रखते हैं तो पती-पतनी अवश्य ग्रहन करें अगर आपकी कोई विशेश मनोकामना है तो आप सोयम ग्रहन कर ले अगर आप गर्वती है तब भी आपको अकेले ही ग्रहन करना है यानि अगर आपकी नोकरी की विवा की इच्छा है तब भी आपको अकेले ही ग्रहन करना है अगर संतान की इच्छा रखते हैं तो पती-पतनी अवश्य ही ग्रहन करें देखना आपकी जो मनोकामना है वो पांच बार करने से पहले ही अवश्य ही पूरी हो करें देखना आपकी इच्छा बहुत ही शीग्र पूरी होगी तो दोस्तों इस उपाय को अवश्य करें अपनी मनो कामना के लिए निश्यती भगवान शंकर का आश्यवाद आपको प्राप्त होगा तो दोस्तों इस वीडियो को जाज़दा लाइक करें शेयर करें और कमेंट बॉक्स में हर हर महादे ववश्य लिखें आप सभी को जैशी किशना